जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग अध्ययन करेंगे class 10th में जो rajiv publication के new coarse जो है उसमें हम लोग अध्ययन कर रहे हैं। आपको पता है ना कि आज हम लोग जो है आपका ये जो हम लोग पढ़ रहे थे टू पॉइंट, ठीक, 2.1 को हम लोगों ने, 2.2 को हम लोगों ने यानी बहुपद को हम लोगों ने कंप्लीटली खत्म किया है, MCQ भी खत्म कर लिया है। आज हम लोग पढ़ेंगे vividh prashnawali, इसके सारे फार्मूलेज वगैरह आपको बता दिए हमने, है कि नहीं। तो इसमें हम डायरेक्टली आपको करेंगे, फार्मूला आपको लिंक करते चलेंगे, आप लोग बने रहिए वीडियो के अंत तक और देखते रहिए वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन आपको पड़ रहा है कि समीकरण a x square minus b x plus c के मूल अल्फा और बीटा है, तब अल्फा प्लस बीटा का मान ज्ञात कीजिए। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन ये है कि a x square minus b x plus c, ठीक, प्लस सी के मूल अल्फा बीटा है, तो के मूल, मूल जो है अल्फा तथा बीटा है। तो आप लोग क्या करोगे जानते हो, अल्फा प्लस बीटा हमसे कह रहा है कि ज्ञात करो जरा। तो अल्फा प्लस बीटा का मतलब हुआ है मूलों का योगफल, तो हम लोग कहेंगे मूलों का योगफल, ये फार्मूला होता है माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, है ना। तो इस मूलों का योगफल की जगह हम लोग लिखेंगे अल्फा प्लस बीटा, माइनस को माइनस लिखोगे, एक्स, एक्स कहाँ, ये एक्स है, इसके गुणांक में कौन है, माइनस बी, तो माइनस बी बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर इसके गुणांक में कौन है, ए। तो आप लोग कहोगे अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस माइनस प्लस बी बटे ए, आंसर हो गया है ये, है ना। क्वेश्चन नंबर आपके पास दूसरा भी है। दूसरे में क्या है जानते हो, दूसरे में ये है यदि बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस टू अल्फा के शून्यांक अल्फा और दो अल्फा है तो अल्फा का मान ज्ञात कीजिए। देखो ये है एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स, इस प्रकार से है कि एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस दो अल्फा और इसके जो बराबर जीरो, इसके जो शून्यांक है अल्फा और दो बटे अल्फा है, तो अल्फा का मान ज्ञात कीजिए। देखो यहाँ पर अल्फा है और ये अचर पद है, तो मतलब हम लोग शून्यांकों का गुणनफल लगा देंगे। क्या लगा देंगे, शून्यांकों गुणनफल, यानी हम लोग कहेंगे मूलों का गुणनफल, ये होता है हमारे पास अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक। अब मूलों गुणनफल को लिखते हैं हम लोग अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा इंटू दो बटे अल्फा बराबर अचर पद क्या है, दो अल्फा, एक्स स्क्वायर गुणांक क्या है, एक, एक को हम लोग इस प्रकार से लिखेंगे, अल्फा से अल्फा कैंसिल, तो हमारे पास ये बचा दो अल्फा बराबर दो अल्फा, क्योंकि एक का भाग लगाओ तो संख्या वही रहेगी, बराबर दो, ठीक, दो से दो कैंसिल, तो अल्फा बराबर आप लोग कहोगे एक, जो कि हमारे पास है आंसर, जो कि है बड़ा ही नेक, है ना, वो आंसर अल्फा बराबर एक।
तीसरा, तीसरे में है द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यांक अंडर रूट दो प्लस तीन और अंडर रूट दो माइनस तीन। देखो तो तीसरा, तीसरे नंबर में हमारे पास है अल्फा बराबर हमारे पास शून्य होता है ना, अल्फा बराबर हमारे पास है अंडर रूट दो प्लस तीन, अंडर रूट दो प्लस तीन, और बीटा बराबर हमारे पास है अंडर रूट दो माइनस तीन, अंडर रूट दो माइनस तीन। इनका कहना यह है कि बहुपद, द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यांक आपके पास है। हमेशा आप लोग क्या करोगे, जब भी अल्फा बीटा दिया जाए तो उसके लिए द्विघात बहुपद का फार्मूला आपको हमने पढ़ा दिया है, द्विघात बहुपद जो कि फार्मूला है, ध्यान रखना कि फार्मूला आपके पास क्या होता है कि यक्स स्क्वायर, ठीक, यक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योगफल alpha into beta x plus मूलों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा बराबर जीरो। तो जीरो लेने की जरूरत नहीं, इसमें बटे में कोई मान नहीं है, बटे में कोई मान नहीं है। तो यहाँ पर आप लोग यक्स स्क्वायर को तो यक्स स्क्वायर लिखोगे, ठीक है ना, और माइनस यहाँ पर अल्फा की जगह लिखोगे अंडर रूट दो प्लस तीन, बीटा की जगह अंडर रूट दो माइनस तीन और यक्स प्लस ये हो जाएगा दो प्लस तीन अंडर रूट में है दो है और अंडर रूट दो माइनस तीन। यहाँ पर यक्स स्क्वायर को यक्स स्क्वायर लिखो और माइनस तीन से तीन कैंसिल, दो अंडर रूट दो, दो अंडर रूट दो और यक्स प्लस। ये वर्गांतर, वर्गांतर का फार्मूला आप लोग जानते हो, भली भांति परिचित भी हो, A square minus B square, एक कोष्टक में ए प्लस बी, एक कोष्टक में ए माइनस बी। तो ये हो जाएगा आपके पास एक बार अंडर रूट दो का स्क्वायर और तीन का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आपके पास यक्स स्क्वायर माइनस दो अंडर रूट दो यक्स प्लस वर्ग से रूट कैंसिल तो दो और माइनस नौ, तो ये हो जाएगा यक्स स्क्वायर और माइनस दो अंडर रूट दो यक्स और माइनस सात। बस यही हो गया द्विघात बहुपद। ये सब देखो हम लोग पढ़ चुके हैं। vividh prashnawali का मतलब होता है टेस्ट, तो आज हम लोग टेस्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार में है कि यदि बहुपद एफ एक्स बराबर, यदि बहुपद एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस छह एक्स प्लस के के शून्यांक तीन प्लस अंडर रूट सात और तीन माइनस अंडर रूट सात है, तो के का मान आप लोग ज्ञात करके इनको दीजिए। तो ये है अल्फा बराबर हमारे पास क्या है तीन प्लस अंडर रूट सात, बीटा बराबर हमारे पास क्या है तीन माइनस अंडर रूट सात, और एफ एक्स बराबर हमारे पास क्या है जानते हो, एफ एक्स बराबर है हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स और प्लस के। तो के कहाँ है, अचर पे है, तो हम लोग शून्यांकों का गुणनफल लगा देंगे। शून्यांक गुणनफल का मतलब होता है अल्फा इंटू बीटा, अचर पद क्या है के बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है हमारे पास एक, अल्फा के जगह हम लोग लिखेंगे तीन प्लस सात तीन प्लस अंडर रूट सात और तीन माइनस अंडर रूट सात बराबर के, वर्गांतर लगा दो तो अंडर रूट सात का वर्ग बराबर के, इससे ये कैंसिल, तीन का वर्ग नौ माइनस सात बराबर के, तो आप लोग कहोगे के बराबर दो, यही आंसर हो गया है। ठीक, तो के बराबर कितना आ गया दो। क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच में देखो कि यदि बहुपद पी एक्स बराबर तीन एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस सात के शून्यांक अल्फा और बीटा है, तब एक अन्य द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यांक एक बटे अल्फा और एक बटे बीटा है। देखो सबसे पहले हमारे पास क्या दिया गया क्वेश्चन नंबर पाँच में, क्वेश्चन नंबर पाँच में है कि पी एक्स बराबर तीन एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस सात के शून्यांक अल्फा और बीटा है और अन्य शून्यांक हमारे पास एक बटे अल्फा। तो सबसे पहले ऐसे कंडीशन में हमेशा मूल्यों का योगफल, मूल्यों का गुणनफल, यानी शून्यांक का योगफल, शून्यांक का गुणनफल लगाओगे। आप लोग जानते हो दोनों फार्मूला। देखो एक बार लगाओगे अल्फा प्लस बीटा यानी शून्यांकों का योगफल, शून्यांकों का योगफल होता है माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर गुणांक, तो माइनस एक्स का गुणांक तो ऑलरेडी पहले से माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, और बटे एक्स स्क्वायर गुणांक, शून्यांकों का गुणनफल तो अल्फा इंटू बीटा, अचर पद, अचर पद, अचर पद क्या हमारे पास माइनस सात बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब, अब इन्होंने कहा कि एक बटे अल्फा और एक बटे बीटा, ये तो है, है तो आप लोग क्या करोगे जान तो एक अन्य शून्यांक नहीं द्विघात समीकरण ज्ञात कीजिए। तो द्विघात समीकरण जब हम लोग ज्ञात करेंगे तो उससे पहले एक काम करना होगा आपको, इतने को आप लोग स्क्रीनशॉट करना होगा, ठीक कर लीजिए। अब देखो यहाँ से करेंगे हम लोग, हाँ तो द्विघात बहुपद का फार्मूला आप लोग जानते हो, x square minus alpha plus beta x और alpha into beta. X square को तो यही लिखोगे और अल्फा की जगह लिखोगे एक बटे अल्फा आपकी बार, और बीटा की जगह एक बटे बीटा यक्स प्लस एक बटे अल्फा इंटू एक बटे बीटा। यहाँ यक्स स्क्वायर लिखो, इसे भिन्न करो इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ गुणा करते हैं हम लोग, हाँ तो इस जगह अल्फा प्लस बीटा बटे alpha into beta x plus एक बटे अल्फा बीटा। यक्स स्क्वायर को यक्स स्क्वायर लिखो माइनस अल्फा प्लस बीटा की जगह लिखोगे आप लोग चार बटे तीन, तो ये हो जाएगा आपके पास चार बटे तीन और ये हो जाएगा माइनस सात बटे तीन और यक्स प्लस एक बटे अल्फा बीटा की जगह माइनस सात बटे तीन, चार तीन से तीन कैंसिल। अब आप लोग लिखोगे यक्स स्क्वायर को यक्स स्क्वायर लिखोगे और minus minus plus minus minus plus, ये हो जाएगा चार बटे सात यक्स और प्लस माइनस माइनस, और इसको उल्टा लिखोगे तो ये जगह तीन बटे सात, ठीक। यहाँ पर एलसीएम हो गया सात, तो सात एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स माइनस तीन। अब आप लोग इसको ऐसे कर सकते हो एक बटे सात सात एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स माइनस तीन, बस यही आंसर को रख लो आप लोग। क्लियर। क्वेश्चन नंबर आप लोग छह, छह में है एक द्विघात बहुपद के शून्यांक अल्फा और बीटा इस प्रकार है कि अल्फा प्लस बीटा बराबर चौबीस, अल्फा माइनस बीटा बराबर आठ। अतः द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए इसके शून्यांक अल्फा और बीटा है, बहुपद के शून्यांक तथा गुणांकों के बीच संबंध की जांच आप लोग कीजिए। तो देखो क्वेश्चन नंबर आप लोग छह, छह नंबर में है कि द्विघात अल्फा बीटा इस प्रकार है कि अल्फा प्लस बीटा बराबर आप लोग कहोगे कि चौबीस और अल्फा माइनस बीटा बराबर आप लोग कहोगे कि आठ। अर्थात द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके अल्फा और बीटा शून्यांक है। ठीक है, तो दो, दो, सबसे पहले हमें अल्फा और बीटा का मान हमें चाहिए, तो अल्फा इंटू बीटा का मान चाहिए, तो हमें अल्फा बीटा का मान चाहिए। तो एक काम कर लो, समीकरण एक और समीकरण दो हम लोग प्रतिस्थापन विधि से उसको हल करेंगे। तो हम लोग कहेंगे कि समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़ने पर, क्यों प्लस माइनस है तो जोड़ेंगे, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर चौबीस और अल्फा माइनस बीटा बराबर हमारे पास होता है आठ। ये अल्फा इससे कैंसिल, ये हो गया दो अल्फा बराबर ये हो गया बत्तीस, जोड़ो सोलह दूनी बत्तीस, तो अल्फा बराबर सोलह। अल्फा का मान समीकरण एक में रख दो, तो अल्फा की जगह रखोगे सोलह, तो सोलह प्लस बीटा बराबर चौबीस, इसको पक्षांतर करोगे तो बीटा बराबर हो जाएगा आठ। ठीक, अब आप लोग कहोगे कि द्विघात बहुपद, तो द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद के लिए एक्स स्क्वायर, तो x square minus alpha plus beta, तो अल्फा प्लस बीटा का मान हमारे पास है चौबीस, तो ये हो गया चौबीस एक्स, फिर अल्फा इंटू बीटा आठ इंटू सोलह, फिर से एक बार अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा और बीटा की जगह हमारे पास आठ तो सोलह एक सौ अट्ठाईस, तो प्लस एक सौ अट्ठाईस, तो ये हो गया हमारे पास द्विघात बहुपद। क्लियर। अब देखिए आप लोग क्वेश्चन नंबर आखिरी सात, आखिरी है, आखिरी में ये है कि यदि अल्फा और बीटा दो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस के के शून्यांक है, जो कि alpha square plus beta square plus alpha beta बराबर इक्कीस बटे चौबीस को संतुष्ट करते, तो के का मान आप लोग ज्ञात कीजिए। देखो यहाँ पर आपके पास है कि दो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस के, ठीक, के शून्यांक है, अल्फा बीटा है, और संबंध जो है ये है आपके पास alpha square plus beta square plus alpha beta बराबर इक्कीस बटे चार को यह संतुष्ट करता है, तो संतुष्ट करते हैं तो के का मान आपको ज्ञात कीजिए। सबसे पहला कंडीशन आपको क्या करना है, अल्फा और बीटा निकालोगे, तो अल्फा प्लस बीटा निकालोगे, अल्फा प्लस बीटा का मतलब क्या हुआ, शून्यांकों का योगफल है जो कि माइनस एक्स का गुणांक है तो माइनस पाँच बटे एक्स स्क्वायर गुणांक है तो दो। फिर अल्फा इंटू बीटा निकालोगे जो कि अचर पद है तो अचर पद के है और बटे एक्स स्क्वायर गुणांक क्या है आपके पास दो। अब एक काम करते हैं, यहां पर दोनों पक्षों में वर्ग करते हैं, दोनों पक्षों में वर्ग, वर्ग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास A square plus B square group बनाएंगे हमें, तो ये हो जाएगा हमारे पास, ध्यान रखना, ये हो जाएगा हमारे पास alpha square plus beta square plus two alpha beta, A square plus B square plus two A B, और पाँच का वर्ग हो गया पच्चीस, दो का वर्ग हो गया चार। अब समझना, इसको हम लिख सकते हैं alpha square plus beta square plus alpha beta plus alpha beta बराबर पच्चीस बटे चार। क्यों? क्योंकि हम लोग दो अल्फा बीटा है तो एक अल्फा बीटा और एक अल्फा बीटा, दो अल्फा बीटा। यहां से इतना मान जो है हमारे पास alpha square beta square alpha beta, ये हमारे पास हो गया इक्कीस बटे चार। तो इतने के जगह लिखेंगे हम लोग इक्कीस बटे चार, इतने के जगह क्या लिखेंगे हम लोग इक्कीस बटे चार, ठीक, plus plus alpha beta, alpha beta की जगह हम लोग क्या लिखेंगे के बटे दो, अल्फा बीटा की जगह क्या लिखेंगे के बटे दो, तो ये जगह के बटे दो बराबर हमारे पास पच्चीस बटे चार, पच्चीस बटे चार, इसको उठाकर उधर पटक दो तो के बटे दो बराबर पच्चीस बटे चार माइनस इक्कीस बटे चार, दोनों का एलसीएम बराबर है तो के बटे दो बराबर ये हो जाएगा पच्चीस से इक्कीस घटा दो तो चार बटे चार से चार कैंसिल बचा एक, दो एक कम दो, तो के बराबर दो, यही लो आंसर हुआ है, क्लियर हो गया है। तो हम लोगों ने bahupad को भी खत्म कर लिया है। अब दोस्तों आप लोगों के, अब तो आप लोगों के हेजिटेशन दूर हुआ ही है, ठीक है दोस्तों। तो हम लोगों ने vividh prashnawali को कंप्लीटली खत्म कर लिया है। अब मिलते हैं नेक्स्ट प्रश्नावली में दोस्तों। हर एक अक्सर मिलते जरूर रहिए और कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हर एक एक्सरसाइज में प्रेम से मिलते जरूर रहिए। Take screenshot.